ओम श्रीगने शायनवान, आप सभी का स्वागत है, जोतिश की जानकारी के लिए इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें, सभी जीवन में सुखी रहें, स्वास्त रहें, उन्नती करें, किसी को भी दुख्त क्लिव कर्ष्ट ने हो, इसी भावना के साथ, आज हम विचार करेंगे, जनम पत्री में तृतिय भाव में केतू, जब कुंडली के तीसरे भाव में केतू होता है, तो उसका जातक के जीवन के उपर कैसा प्रफाप पड़ता है, संस्कृत में केतु को शिखी भी कहा जाता है शिखी नाम से पुकारा जाता है जब शिखी केतु कुंडली में तृतिय भाव में हो तो जातक के जीवन के उपर कैसा प्रभाव रहता है इस विशे के उपर विस्ताथ से चर्चा करेंगे तो सबसे पहले ध्यान दे कोई भी उपाई अपनी तरब से नहे करें किसी योग्य योदसी से सलाह लेकर ही उपाई करें अत्वा आप मुझसे भी संपर कर सकते हैं और कभी-कभी ग्रह जो है एक भाव आगे का फल भी दे सकता है जब पिछले भाव का फल भी दे सकता है तो इसलिए अगर तृतिय भाव के केतु का फल आप से मैचना हो तो चोथे भाव के केतु का फल देखें जा दूसरे भाव के केतु का फल देखें आयो विचार करते हैं केतु का प्रभाव त्रितिय भाव में, तीसरे भाव में केतु जो है शत्रु नाश करता है ऐसा जातक अपने प्रताप से, अपने प्रभाव से शत्रु का नाश कर देता है शत्रु उसके सामने ठहर नहीं पाता किन्तु जीवन में विवर्थ का विवाद भी लगा रहता है विवर्थ का बाद भी बाद होता रहता है, कुछ न कुछ कल है भी जीवन में होता रहता है केतु कई शुव होने पर जातक जो है विशय भोग प्राप्त करता है, एश्वरय प्राप्त करता है और तेज की प्राप्ती जातक को होती है मित्रों से कष्ट की संभावना रहती है, मित्रों से धनहानी जातक को हो सकती है मित्र स्वंधी सुख जो है जातक के जीवन में कम होता है ऐसे जातक को भुजाओं के स्वंधी कोई रोग हो सकता है भुजाओं में पीड़ा हो सकती है बुजाओं से स्वंधित जातक कोई न कोई दिक्कत जीवन में हो सकती है मन में भ्रह्म रह सकता है किसी भ्रह्म के कारण जातक अपना नुकसान कर सकता है किसी बह्म के कारण किसी भ्रह्म के कारण जातक को प्रशानी हो सकती है और भ्रम के कारण चिंता होने से जातक का मन जो है वो ब्याकुल भी हो सकता है जम्मन में ब्याकुलता रहती है ऐसे जातक को चाहिए कि वो जब तक जथार्थवात का ग्यान ने प्राप्त कर ले तब तक कोई डिसीजन नहीं लेना चाहिए कभी-कभी जीवन में जो कुछ दिखाई देता है वो सच नहीं होता इस कारण ब्यर्थी कलपनाएं जातक को नहीं करनी चाहिए जब तक जथार्त का ग्यान ना हो जाए तब तक उस विशे के उपर चिंता नहीं करनी चाहिए ऐसा जातक कुछ उदासीन भी जीवन में हो सकता है और भाईयों से मनमुटाब रह सकता है भाईयों से दूरी रहेगी भाई से जातक जो है बहुत दूर रहेगा और मनमुटाब भी जातक का अपने भाईयों के साथ हो सकता है और भाई के सुख में कमी भी जातक को होगी मित्रों से हानी की संभावना जातक को रहती है जब तृतिया भाव में केतु होता है तो ऐसे समय में राहू नवम भाव में होता है तो कभी-कभी देखा गया है कि ऐसे जातक के ग्रहस्त जीवन में कोई दिक्कत आ जाती है जीवन साथी से दूर होना पड़ता है और संतान से भी दूर होना पड़ता है संतान के उपर भी कष्ट की संभावना हो सकती है तो इसके लिए नवभाव के राहु का उपाए देखना चाहिए उससे संतान सुख में जो कमी होती है वो दूर हो जाएगी हस्तरेखा का अब जदी विचार करें तो केतु का जो निशान होता है वो त्रिशूल का निशान होता है अब केतु के त्रिशूल का निशान जो है मंगल नेक परवत के उपर हस्तरेखा में होगा केतु के प्रभाव से जातक जो है अपने भाईयों से शतुरता रख सकता है भाईयों से उसका मन मुटाव हो सकता है भाईयों से दुख की प्राप्ति हो सकती है अलग रह सकता है अपने भाई से जा बहुत दूर परदेश में अपने भाई से दूर रहता होगा भाब जे है के ऐसे जातक का अपने भाई के साथ रहना बहुत कम होता है उनमें दूरी हो सकती है और जदी इकठे रहते हैं तो आप समें किसी प्रकार का कलह भी हो सकता है अब कुंडली में केतु स्वैम धन का प्रभाव देगा और आयो का आयो की हानी करने वाला होगा और धन की हानी करने वाला होगा जातक ऐसा जातक जो है दूसरों की सहायता करने वाला द्यालू पुर्ष होगा महात्मा होगा वैं दूसरों की सहायता करने से कभी इनकार नहीं करता जड़ी कुंडली के बार में भार में मंगल हो तो ऐसी स्थिती में 24 वर्ष की आयू से जा पहले पुत्र के जनम से पहली संतान के जनम से जातक की उन्ती जो है वो शुरू हो जाएगी जीवन में जातक बहुत उन्ती करेगा विशेश रूप से जब कोई सफेद बालों बाला ब्रिद जो है जातक की सहायता करे और भाव यह है कि जदी ऐसे जातक की कोई सफेद बालों बाला सहायता करे तो जातक प्रग्ति करता है अत्वा ऐसे जातक के साथ है ऐसे व्यक्ति के साथ जातक को सलह मश्वरा करते रहन चाहिए जिसके सिरके बाल सफेद हूं और तीसरे भाव में केतु होने पर जातक को चाहिए कि वो बिना सोचे समझे दूसरों की हां में हां ना मिलाए और ऐसे में जातक को कोई पत्ती का सामना करना पड़ सकता है पूरी तरह सोच विचार कर ही कोई कारे करना चाहिए दूसरों की हां में हां मिलाने से जातक को साफधान रहना चाहिए तृतिय भाव में केतु के प्रभाव से जातक ऐसा होगा कि हर समय बिक्शिप्त रहने वाला और बहुत ज़्यादा बोलने की आदत भी होगी परन्तु ऐसा जातक जो है दिल का बहुत नेक होता है बुद्ध वै शुकर खेती वै ग्रहस्त का सुक जो है इनसे मन्दा होगा जे दोनों ग्रह जो है वो मन्दे हो सकते हैं केतु के तृतिय भाव में होने के कारण बुद्ध और शुकर का फल जो है वो मंदा हो सकता है, ग्रहस्त सुख में कुछ जातक को कमी हो सकती है और जातक का अपने भाईयों से जा अपने ससुदाल से भी दुखी हो सकता है इनकी तरफ से कोई प्रशानिया जातक के लिए खड़ी हो सकती है और मंगल बद का तीसरा घर होने के कारण ऐसे जातक को जल्दी जल्दी सुख जो है वो नसीव नहीं होता जा ज़री जीवन में कुछ सुख आता है तो बहुत जल्दी वो चला भी जाता है ऐसे जातक का धन जो है वो मुकदमियादी में कोट के कारें में बरबाद हो सकता है ज्यादा धन जो है इन्हीं कारें के उपर लग जाएगा पत्नी तथा साथियों से अकारण जुदाई होगी इनसे दूर होना पड़ेगा क्योई भी कारण हो सकता है कलहे भी इसका एक कार्ण हो सकता है कि पत्री से दूर होना पड़े और मित्रों से दूर होना पड़े कलहे की कार्ण भाव जे है कि पत्री से कल होकर उन दोनों में दूरी आ जाती है और बहुत समेदा के एक दूसरे से दूर रहते हैं और फिर आपस में मिल भी जाते हैं ऐसा प्रभाव जो है तीसरे भाव का केतु जो है वो देता है जड़ी जातक का साला जातक के साथ रहे तो ऐसी स्थेती में भाई जो है वो दुख का सामना करता है जातक के भाई को दुख का सामना करना पड़ता है के तू तीन के प्रभाव से जातक के जीवन में तीन का अंकड़ा भी हो सकता है जैसे तीन भाई होना जा तीन संतान होना आदी इस तरह से तीन का अकड़ा जिवन में हो सकता है मकान का मुख ज़री दक्षन मुखी हो तो ऐसी स्तिती में हर वर्ष जो है संतान के लिए मंदा हो सकता है और संतान के सुख में जातक को कमी हो सकती है और संतान को भी दिक्तों का सामना करना पड़ सकता है अश्टमभाम में चंदर जा मंगल हो कुंडली में ऐसी स्थिती में दक्षिन मुखी मकान जातक का हो सकता है और मकान में निरंतर तीन साल रहने से संतान के उपर मन्दा असर होता है अश्टम भाब में जो भी ग्रह हो उसका समय होता है जीवन में उस समय में मन्दा प्रभाब जात को मिलता है चंद्रमा जा मंगल कुंडली में तृतिय भाव में हो जा चतुर्थ भाव में हो ऐसी स्थिती में जा तक निर्धन हो सकता है और उसका भाग्य जो है वो कमजोर हो सकता है तृतिय भाव और नवम भाव के जो ग्रह जो है खासकर तृतिय भाव का ग्रह जो है वो रोग ही देता है अब तृतिय भाव में होने पर केतु स्वंधी रोग जो है वो जा तक को हो सकते हैं जैसे स्वांस के दिक्कत सांस चरजाना, स्वांस के स्वंधी को दिक्कत अस्थमा दी हो जाना, फेफडों के रोग होना, कान में कोई समस्या होना, कान से कम सुनाई देना, रिड की हड़ी में दर्द रहना, जोडों में दर्द रहना, पाव में चोट लगना, पाव में दर् पेर के उपर सोना अवश्यधारन करना चाहिए, सोने की अंगुठी पहने जा गले में सोना पहना चाहिए, केसर जा हल्दी का तिलकजातक को लगाना चाहिए, और ब्रहषपती की चीजीं जो है चने की दालादी जल प्रभा करनी चाहिए, तो ऐसी स्थीति में मंदा स्वास् जातक को धन लाब भी होगा जदी जातक को बार बार किसी यात्रा के कारण जा किसी तवादले के कारण परिशानी होती हो तो ऐसी स्थिती में सूर्य और चंद्रमा की जो वस्तु है उसे जल परभा करना चाहिए और घर के पास जदी कोई उजला हुआ मकान हो कोई गिरा हुआ मकान हो तो उसमें महीने में एक बार साबत मुंग जो है पानी में भी रोकर वहाँ छिर्कनी चाहिए साबत मुंग का छिटा वहाँ देना चाहिए और ऐसे जातक को चाहिए कि वो दक्षिन मुखी मकान में ने रहे दक्षिन मुखी मकान ऐसे जातकों के लिए अशुब हो सकता है और इसे संतान के उपर मंदासर पड़ेगा संतान शुक में कमी हो सकती है जा संतान के उपर कष्ट रह सकता है सिंग राशी में जा धनु राशी में केतु जड़ी तृतिय भाव में हो ऐसी स्थिती में हिरदय रोग की संभावना रहेगी बहरापन भी हो सकता है और कंधे के उपर कोई चोट भी लग सकती है जड़ी में राशी में तृतिय भाव में केतु हो तो ऐसी स्थिती में जातक जो है वो अध्यातम एक ग्यान जो है वो प्राप्त करता है और अध्यातम के शक्तियां जो है वो जातक में होती है अध्यातम का ग्यान जातम में बहुत होता है ऐसा जातक कोई साधू संत जा फकीर भी हो सकता है और तृतिय भाव में केतु ज़िनी मंदा फल दे रहा हो केतु की महादशा चल रही हो केतु का परत्यंतर चल रहा हो तो ऐसी स्थिती में समस्यां को दूर करने के लिए केतु के जो देवता हैं श्री गनपती भगवान उनकी अराधना करनी चाहिए उनकी पूजा करनी चाहिए ओम गंगन पते नमा इस मंतर का जाप करना चाहिए और ज़िस संतान के ओपर कोई कष्ट आता हो तो कुटा पारना चाहिए कुटे की सेवा करनी चाहिए कुटे को रोटी देनी चाहिए इससे भी केतु का मंदा असर जो है वो दूर हो जाता है और केतु को शुक करने के लिए केतु के वीज मंतर का जप करवा कर हवना दी जो है वो जातक को करना चाहिए इससे भी केतु का मंदाफल जो है वो दूर हो जाता है और जनव पत्री सबंधी किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप मुझसे संपर कर सकते हैं नीचे डिस्क्रप्शन में मेरा नमबर दिया गया है जाए श्री कृष्णा जाए श्री राम